देश का सबसे बड़ा सूबा उत्तर प्रदेश और सबसे बड़े सूबे की सबसे हाई प्रोफाइल सीटों मेंसे एक मैनपुरी इन दिनों अपने नए निजाम की तलाश में हैं मुलायम सिंग यादफ की निधन के बाद खाली हुई मैनपुरी लोगसबा सीट पर वैसे तो चुनाव होने हैं लेकिन तैयारी ऐसी कि जैसे पूरा प्रदेश ही चुनावी मूड में हो वजह है मैनपुरी का इतिहास, अखिलेश की साख, समाजवाद की स्थापना करने वाले परिवार का वजूद और बीजेपी की चुनावी रणनी थी तभी तो पहले सैफ़ई में मूरत निकलवाया गया और डिम्पल यादफ के नामांकन के लिए आज की तारीख तैकी गए स्रीमती डिम्पल यादफ दिए, सूचना हम लोगों को मिली है कल एक और दो के बीच में नामांकन करने खलके आई गया कौन-कौन साथ रहेगा उनके नामांकन के सबी सीस निता, मानी राश्टी अदर जी, परमागरी प्रोपिसर रामपुपाल जी, मानी धर्मन जी, मानी सांसर जी और मानी दल के सारी लोगों रहेंगा डिमपल के साथ उनका पूरा परिवार होगा, या ये कह लीजिए कि पूरी समाजवादी पार्टी ही रहेगी, क्योंकि सवाल साख का है मैनपुरी का नतीजा तेह करेगा कि मुलायम सिंग यादव की समाजवादी परिवार की विरासत को आगे बढ़ाने में अखलेश कितने काम्याब हो पाते हैं मैनपुरी लोगसभा सीट पर 1996 से सभा के उमीदवार चुने जाते रहे हैं, यानि 26 सालों से ये समाजवादी पार्टी का गड़ है, जिसे बचाने की जिम्मेदारी अब डिमपल को दी गई है ये बात अलग है कि डिमपल यादव 2019 में कन्नौस से चुनाव लड़ी थी और बीजेपी उम्मीदवार सुब्रत पाठक से हार गई थी लेकिन वो कन्नौस था और ये मैन पूरी है, ऐसे में बीजेपी के सामने सबसे बड़ा सवाल ये कि आखिर डिमपल के खिलाफ मैदान में उतारा किसे जाए अठकले तो अपढ़ना की लगाई जा रही है, अगर ऐसा हुआ, तो जेठानी और देवरानी में तीखा मुकाबला देखने को मिलेगा बीजेपी भले ही सभी सीटे जीतने की बात कर रही हो, लेकिन मैन पूरी के जातिय समीकरण क्या कहते हैं, जरा वो भी समझ लीजिए मैन पूरी में कुल पांच विधान सभा हैं, जिन में करहल और जस्वन नगर की सीट भी आती है, इस पर फिलहाल अखलेश यादव और शिफपाल यादव विधायक के तोर पर काबिज है मैन पूरी में लगभग सत्रा लाख मत आता है, जिसमें अगर यादवों की बात की जाए तो उनकी आबादी लगभग सवा चार लाख है, यानि 25 प्रतीशत जो सबसे ज़्यादा है जबकि शाक लगभग सवा तीन लाख, ठाकुर ठाई लाख और ब्रामणों की संख्या सवा लाख के करीब है जबकि मुस्लिम वोटर के अगर बात की जाए तो वो बहुत स्यादा तो नहीं, लेकिन मैन पूरी जैसी हाई प्रोफाइल सीट के लिए 45,000 की वोटों की संख्या हार जीत तै करने में एहम भूमिका निभाती है और बीजेपी भी इस बात को बखू भी जानती यही वज़े है कि बीजेपी यहाँ कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती क्योंकि एक तरफ जहां यह अखलेश के सियासी भविश्य का सवाल है तो वहीं मैन पूरी का यह उप्चुनाफ बीजेपी के लिए 2024 की नई रननीती का आधार